जम्मू कश्मीर में आतंकियों की बड़ी साजिश नाकाम हुई है दरसल ब्यसफ ने अंतराष्टी सीमा के पास एक सुरंग का पता लगाया है ये सुरंग पाकिस्तान की ओर से खोदी गई थी बताया जा रहा है कि आतंकियों की साजिश अमरनाथ यातरा को टारगेट करने की थी ये सुरंग डेट सो मीटर लंबी है ब्यसफ के मताबिक ये सुरंग चार मई को सामबा सेक्टर में मिली है सुरंग दो फीड चोड़ी थी इसे हाल ही में खोदा गया है सुरंग से 21 रेत के थैले भी बरामद हुए है इनका इस्तेमाल सुरंग के निकास को मजबूत करने के लिए की आ गया था ब्यसफ ने जम्मू कश्मीर में डेट साल में ये पांच भी सुरंग का पता लगाया है बताया जो रहा है कि इस बार आतंकियों की साज़िश अमरनात यातरा को टारगेट करने की थी हलांकि सुरक्षा कर्मियों और सुरक्षा बलों की मुस्तैदी से ये साजिश नाकाम हो गई फिलहाल अभी ये पता नहीं चल पाया है कि आतंकियों ने इस सुरंग का इस्तेमाल घुसपैट में किया है या नहीं इस से पहले नबंबर 2020 में सुरक्षा बलो ने सांबा सेक्टर में पाकिस्तान से सटे अंतराष्टिय सीमा के पास एक सुरंग का पता लगाया था ये सुरंग अंतराष्टिय सीमा से महज 160 मीटर की दूरी पर मिली थी खास बात ये थी कि इस सुरंग के जरिये चार आतंकियों ने भारत में गुसपैट भी की थी इन सबी आतंकियों को सुरक्षाबलों ने गरोटा में हुई मुठभेड में धेर कर दिया था। इसके अलाबा B.S.F. ने जम्मू के पंसार, सांबा, हीरा नगर और कठुआ में सुरंग का पता लगाया था। B.S.F. ने जम्मू के सुझबा इलाके में 22 अप्रैल को हुई मुठभेड के बाद, अंतराष्टिय सीमा के साथ किसी भी सुरंग का पता लगाने के लिए बड़े पेमाने पर अभियान शुरू किया है। जब केंद्रिय ओध्योगिक सुरक्षाबल C.S.F. के जवानों को ले निरिक्षक शहीद हो गया और दो पुलिस कर्मियों समेत नो सुरक्षा कर्मी घायल हो गये।